तन्न वाहिग्रूजी गोडी महला नौवा नार अचेत पापते डार रे दीन दयार सगल पह पंजन शरन ताहें तोम पार रे नार अचेत पापते डार रे बेद पुरान जास गुन गावत ताकू नाम ये मोत हररे पावन नाम जगत मैं हार को सिमर सिमर कसमल साब हाररे मानस दी बहुर नह पावे कशू उपाव मुकत का काररे नानक कहत गाय करुणा मैं पावसा गर के पार उतररे मानस दी बहुर नह पावे कशू उपाव मुकत का काररे नानक कहत गाय करुणा मैं पावसा गर के पार उतररे वाहि गुरू जी का खलसा वाहि गुरू जी की फत्य शब्द सरूब तान तान गुरू गरंद साहिब सत गुरू सचे पाथशा महराज जी दे पावंदर बार दियां हाजरियां पर रही गुरू स्वारी साथ संगजी यो सज्य होए दिवाना वेच सत्गुरू दी मुबारक बाणी दे पाथ उपरंत गुरू बाणी दे की इरतन सदकार योग पाई सहबान जी पासुआप जी ने बड़े प्रेम एकागरता सहथ शर्वन कीते ने गुरू गरंद साह महराज जी दे अंक नमबर दो सोवी उपर राग गौडी दे वेच नौमे पात्षा गुरू तेग बहादर साब जी दा उचारन कीता हुए ये पावन शब्द आप जी ने पाथ दे रूप वेच शर्वन कीता है गुरू गरंद साहब जी दिवाणी वेच कोज कुल उनाट शब्द ते सतवंजा सलोक नौमे पात्षा जी दे दरज ने जिस वेचों गौडी राग वेच नौ शब्द गुरू तेग बहादर साब जी दे सुवाई मान ने और इन नौमा शब्द आप जी ने पाथ दे रूप वेच सुनेया है गुरू नानक सा महराईतों बाद सबतों वदेरे लमेरा पैंडा तरम परचार कर दे होया मान वता दी सेवा कर दे होया मान वता दा पला ते परुपकार कर दे होया गुरू तेग बहादर साब सचे पात्षा जी ने कीता है गुरू तेग बहादर सा महराईदा पर चार खेतर जड़ है असाम बिहार बंगार ए इह इलाके रहे ने यही कारण है भी सत्गुरू दी पावन बाणी देविच परानक मित जड़ी है परानक हवाले जड़े ने वो बड़े परपूर मिल देने यह इलाके चे आजदे साबनल तक्या जाए जिना समया वेच गुरू तेग बहादर साब जी ने इना इलाके वेच मबार्क चरण पाए ने तरम परचार कीता है उना समया वेचे इना इलाके दी हालत बेहद माड़ी ते खतरनाक किसम दी सी अंध मिश्वाश वैम ते परम जीवन जीवन दा कोई चाज आचार नहीं समाज वेचे किसे भी पासों एक ता नहीं जात पात दे ना दे उते लोक वंडे हो एने और कोजे लाके ता ऐसे सन जिते किसे बार दे मनोक नो वेखना मी लोग पसांद नहीं सन कर दे आज वी तुसी वेखो पार्त दे कई हैसें दे वेच जिवें किसे दूसरे लाके दे मनोक नो वेख के एक खास किसम दी नफरत दे खेज जड़ी है उतों दे बाशिंद दे मान अंदर पैदा हो जान दी है आज भी लोकां वेचो एक ता नहीं समाजक तोर उते लोग के कठे नहीं वेमा परमा दा बोल बाला है पावेज पारत समुचे रूप वेच एक स्टेट दा रूप तारन कर गया ते स्टेट ने लोकां नो काफी एक दूजे दे निड़े कर ले परेदे बावजूद वी पाशा नो लेके खान पीन ते पहरावे नो लेके जातां ते मजबां दे नान दे उते अजेवी लोकां दी हालत बड़ी तरस योग है जिनना समयाविच सहर्ब सथग्रू गरू नानक साब महाराज ने ते उसतों बाद सथग्रू गरू यों एक बहादर साब ने इना इलाक्याँ दे विच परचार कीता है आप आपां समझ सकते हैं जह ये ते आसदे पन्यानो पढ़िये ते सद्गुरू तो सदके जाननों दिल करदेवी महराज ने किना वड़ा रिस्क लेके ना बिखडे खलातां वेच ते बिखडे पैंडे करके किनी क्रिटीकल सिचुएशन देवेच किने मुश्कल समे देवेच सद्गुरू महराज ने लोक पलाई ते पारो पकार दे कार जे ना थामा दे उते जाके कीते में सद्गुरू गुरू तेग भादर सा मराई दा पावन शब्द आप जी ने शर्वन कीता है शब्द दे रहाऊ वाले बंद दे बोल हन नार अचेद पाप दे डर रे कई सजन नार शब्द वख्रा कर लें दे हन अते अग्गे उचारन कर दे हन अचेद पाप दे डर रे शब्द दा उचारन इस तरह नहीं है उचारन है नार अचेद पाप दे डर रे जदो ऐसी अचेत शब्दनों पाप नाल जोड़ दिन दे हां ते फिर एक स्वाल पैदा हुंदे पि ए अचेत पाप केड़े हुए की कोई सुचेत पाप भी हुंदे पाप पाप ही हुंदा है चेते विच रखना उदी कोई कैटा गिरी नहीं हुंदे पियो अचेत पाप है के सुचेत पाप है अचेत ते सुचेत वस्ता मनुख ते वापर नहीं है पाप उते नहीं वापर नहीं अचेत हुएने मनुख ने पाप करना है ते सुचेत हो के बचना है तो जिस वेले शबत दा बिसराम चंगी तरह ना लग सके ती उचारने किता जाए नार अचेत पाप ते डर रे ती फिर स्वाल करन वाले इस दा उचारन गल्द करके बिसराम गल्द लाके फिर पुछ देने ये अचेत पाप केड़े हुं देन इस सत्ग्रू मनुक नो कहह रहे हैं नार अचेत हे अचेत बे समझ मनुक चेत शबद दा मतलब है चेते करनवाड़ा चिंतर करनवाड़ा सोचवान विचारवान मनुक बबेख शील मनुक ते ज़तु अचेत शबद आजा इस दा पाव बे समझ जिड़ा सोचवान नहीं है विचारवान नहीं है जिड़ा कोहर अग्यांता देविच गलतान है बेसमजीदे नाड जीवन जी रहा है सद्गुरु एते आकदेने हे अचेत हे बेसमज मनुख ते इनुपाप तों डरना चाहिद है एक ख्याल करना सद्गुरु ने फ्रमाये बाणी विच पगतरवदास जी दी एपंग्ती है किन्दे मैं होर जीमानों वेकदा है स्रीर कुरूप विच उना अंदर जान है अखा नालों वेकदेने कन्ना नालों सुन देने ते पशू पंची जड़े ने उना दा जेड़ी समझ है ना ओ मनुक जी नी ड्वेल्प नई विकास शील नई उना दा वेकड़ना सुनना मैसूस करना सारा को जा अपने जीवन तक महदूद है उना अंदर मनुक वर की फीलंग नई है पियनना इननी उचाई होते जाके ओ विचारवान बन सकन इसलिए पगतरवदाजी ने उना प्रती जड़ा शब्द वरते होते आन देन योग है पगती जी लेख देने त्रिगत जोन अचेत संभव पॉन पाप असोच इन दे बाकी जड़ियां जूना ना जीवने पशूने पंचीने ये अचेत ने इना चो गहरा चिंतन नहीं जड़ा मनुख दे वेचे इना दी ओ ठिंकिंग नहीं जड़ी मनुख दे कोड़ है इससे करके मैं कई वारू दा हरन देना भी पशू आज जिते खड़ा हजारा साल पहला भी उते ही खड़ा से वो दी सब्यता किसे किसम दी ड्वेल्प नहीं हो सकी ते उनना ने कोई सब्यता क्रियेट नहीं की ती पशूगा ने कोई कल्चर नहीं ड्वेल्प कीता को कल्चर दी नहीं नहीं रखी ते विकास नहीं कीता पशुदी प्रविर्ती जिस्तरां दी सैंक्डे साल पहला सी अजवी उसे तरंदी है पर मनुक सोचवान सी इसने सलीके अपनाए, निजम बनाए, कल्चर बनाया, सब्याचार ड्वेल्प कीता, तरमदी सुझी असल कीती जीवन जिउन दे काईदे ते निजम कड़े दे प्रोसेस वेच अज़े भी प्या होया है किन्या चीजां बाबत मनुक ने आज तक तरकी कर ली है, पदार तक तौरते, जहनी तौरते कि पशुने भी इन्हे ड्वेल्पमेंट कीती है कि पशुने भी इन्हा अगेरा जीवन जीवे है कि ओदे सुबा ते ओदी सब्यता कोई पैदा होई है ओदे सुबा करके नहीं पशुदा पद्दर उती खड़े ओपनी जून पूरी कर ले ओपनी जीवन तक महदूद है ओदे अंदर मलोक जिननी हाई थिंकिंग नहीं उच्चा विचारक ख्याल नहीं है संकल्प नहीं आई ना वड़ा साथग्रु महराज ने इसे करके क्या त्रिग्द जोन अचेत अचेत इस करके नहीं क्या आप यूनन पता कखने पर उनना दा सारा कोज एक दाइरे ताक सीमत है ओभी डर देने आपनी जान बचाउन ली पाज़देने जिन्दगी बचाउन वास्ते खान देने शिकार कर देने लड़ देने ओवी अपने बचे पैदा करके पाल देने ओवी अपना थां टकाना लब लें देने जीन वास्ते पर एक लिम्टड दाइरे दे वेचो जीन देने मनोख वांग नहीं है सद्गुरु आखदे ने अचे तो इस करके है भी मनोख दे बराबर विचार पकोना ने विकास नहीं कीता मनोख जिन्ही उच्ची सुर्थ तो नदे कोल नहीं इस करके क्या त्रिग्द जोन अचेद ते अगे शब्द बरता है संभव पून पाप असोच वेच बवेख क्या गया ताहियों महराज ने बाणी ची कहना दुलब जनम पून फड़ पायो ते कि शब्द बरता है बिर्था जात अभी बेख है सद्गुरु दी मुबार्क बाणी दे वेच बवेख नो सब तो उच्चा रुतबा देता गया ते बवेख की है पड़ चोड करम तो बाद एक पवित्र ख्याल नड जुडके जीना पवित्र अधर्षनो समर्पतो के जीना ये बवेख है गुरमत विच जे साटा अधर्ष उच्चा है जे साटी सोच पवित्र है ता सी बवेखी है उनसेफ सद्गुरू ने आखिया त्रिक्द जोन अचेत संभव पून पाप असोच मानुखावतार दुलब तेही संगत पोच मलोक दा जीवन पशू दे पद्दर दा नहीं ये सुनू नेमतां दिती हैं ने कादर ने कुछ वकरी है सुर्थ भक्षी है सोच जी भक्षी है ये पशू वांग स्वार थी तेक दाइरे वेच बज के जीवन नहीं जी सकता ते जे जी रहे है ते सद्गुरू के ने फिर पशू नाड़ो वकरा की आईदा फिर पशू तो वकरा के में सद्गुरू आख देने मलोक नू आपने मलोक उनदा करतव याद होना चाहिए ते समझ होनी चाहिए पि बाकी जीव जन्तुमा दे नाड़ों परमेशर ने मैनू अलाइदा ते वकरी दाग ते नेमत बख्षी होई है इससे लई सद्गुरू जदों बाणी दे अंदर वकारां दी व्याख्या कर दे न ते सद्गुरू केंदे जदों तू वकार दे प्रबाव थले आजाना है ते तेरी बिर्ती भी पशूबाली हो जान दी है बताओर उदा रण जदों सद्गुरू आख्दे ने भी तू नफरत करदा है तेरे अंदर एक जैर पैदा होंदा है खेज पैदा होंदी है उस वेले तो सापदी बिर्ती दा शिकार होना है जवें सापदे अंदर जैर है ना विश है दूजे दे ते वो जैर वो दे बोडी दा पार्ट है ते वो दी जलन वो दी तकलीफ होँई सई दा है जिमें गर्मियां दे वक्त वेच पाई गुरुदास जीने ऐसी उदा हरन देती है कि इंदे ने सापदी जाँ सपनी जड़ी है जदों गर्मी तपश पहिंदी है उदी बोडी जिस वेड़े गर्माईश दे नाड़ तापदी है ते जहर वाड़ी नाड़ जेड़ी है वो नूँ परेशानी देंदी है ट्रबल देंदी है वो फिर सपनी कई वार आपने बचे ही खा जान दी है सद्गुरु सचे पाथिशा महराज ने बाणी देवे चिक ए उदाहरन देती है बिन सिम्रन जो जीवन बलना सर्प जैसे रजारी सद्गुरु आख दे बंदा जिस वेड़े करोदा शिकार हुन दा है नफरदा शिकार हुन दा है तो की करद है उदा करम वेखो उस वेड़े ओ किस तरह दी जिन्दगी जी रहे है आपने हती बनाया हूई या मैं कि या चीजा नो तोड़ देया एक पाल नहीं लोगा हूँ जन्ना नो खरीदन देऊते हुने बड़ी लम्मी मेल्ट कीती हुन दी है शौक ना लेंदा हुन दा है पान देंदा है एक सेकंड वेच एड़े एड़े नुक्सान कर देंदा है आपने हती बंदयां दे खून नाड हाथ रांग लेंदा है दूसरे नो बे इज़त कर देंदा है किसे दियुते दया नहीं कर दा सद्ग्रु के ने क्यों हुन दा है उन्हों जिस वेड़े उन नारमल हो जानदा है उन्हों बंदे पोश्च देंब एक ही कीता है कि इंदे बास मनों पता ही नहीं लगया मैं गुसे वेच साँ मनों खेजी यह नहीं चड़ी भी मेरा दमाग ही काम नहीं कीता आन कंट्रोल सिचुएशन है उस बंदे दी तेदा मतलब है पी जिस वेड़े ओ क्रोध दी गृफ्ट वेच सी सेम होदी आ तेमें इसी भी अपने अंदर दा जैर होने कटना सी जेड़ा वी उदी रेंज वेच आया होदे ते कट लिया मनोख आया मनोख ते कट लिया वड़ा आया चोटा आया कोई भी आया और कोई बंदा नहीं लबे आ ते बे जान चीज़ां दे उते ही कट लिया सद्गुरू सचे पाथशा महराज ने तश्वियां देती हैं ने बाणी देंदा उन्वे को हड़काए होए कुटे देई तुलना जड़ी है सद्गुरू ने आखिया लोभी मनोख भी इस तरह ही कर देई कुटे नो रोग हो जाए ना पामे पालतू होए मालक उन्हों बड़ा प्यार कर देई पर उजे इस डिजीज दा शिकार है हड़का हो जाए उसनो ते उदा दमाग पशान कर नो हट जान दा भी मेरा मालक कौन है प्राया कौन है तो अपने मालक नो कट दा जिस वे बंदा करो लोग दा शिकार है किन्हों शिकार करता सब तूम पहिला जीदे उते हुटे यकीन बढ़ें बढ़ें जीदे ते पुरोसा बढ़ें बढ़ें पे ौजे को बार ना लब से करता हो वे ता मी छाल जादा है इक आरन है ना इनना चीज़ां करके समाज वे चितार ना बन गई आपने आते कदे विश्वाश ना करो बगाने आते पामे कर लो वो पता इस करके असी कहीं ने आप यजे बगाने नू पेहत नहीं ते बगाने चो कजे कदे कोई इस डिजीज दा जे शिकार नहीं होया जे ड़र रेंज वे चोएगा कुझे दे सामड़े हलक आये कुझे दे सामड़े मालक आजाये नेड़े तोसे मालक नू कटने उन वे उस वह जे पशाणी कंई नी भी पराया कॉण थे बगाना कॉण आपना क उन्हें मालक कौन है ते कौन कितों आया है उस वेड़े ओब बचेयां तो ले जिनना बचे जेड़े बचे ओदेना खेड़ दे रहा है ने उनना नों में काट लेंगा उनना नों बढ़ देंगा ठीक इसे तरह सद्गुरू के ने जियों कूकर हर काया तावे देह दिश जाए लोबी जन्त ना जाड़ाई पाख अपाख सब खाए सैब ने एटियां वटियां होदा अरना बाणी वेच दितियां ने इस तों वटि काउंसलिंग साठी काउन कर सकता है सद्गुरू ने उनना रोगां दी पशान कराई जड़े रोग मनुख दें अंदर पैदा होके इसनों शैतान बना देंदे जिसनी वज़ा करके मनुख की जीवन वेच मनुख की परवारां वेच ते मनुख की समाज वेच बड़े बड़े दुखांत वापर जांदे इनना चीज़ां करके वापर देंदे बेसवे चाही चीज़ां पर यहां पयान है सद्ग्रु आक देन है अजेहा क्यों वापर दाए जदो मलोक अपनी विचार सत्ता गवा लेंगा जदो मलोक अचेत हो जानदाए जदो ओ अग्यानता परेकर्म करदाए ते अग्यानता दी सोच नो अपनाई जानदाए वो दे अंदर दा बबेक दा दीवा मद्दम पहिंदा जानदाए इन वे में समझी यह पी एक सफर है जे असी रस्ता हो ले आए आपने कारतों जड़ा गुर्दवारे नो आँदाए ते जियों जो असी तुरे आवागे न आसी गुर्दवारे दे नेड़े उनदे जावागे जे साठी पेठ गुर्दवारे वाल है ते रस्ता जड़ा है वो किसे कलाब वालों जानदाए ते तुसी उत्र नो तुरे जारुए जिनने कदों पुट दे जा रहे हो ना तुसी तुसी गुर्दवारे तो दूर उनदे जाओंगे ते पाप लाब दे नेड़े उनदे जाओंगे ये सफर है प्रोसेस है ये सितना अग्यानता वाले पासे भी एक सफर उनदा है ते ग्यान वाले पासे भी एक सफरasis Celsty Button जिंदगी ते विछ बंदा सुर्त करके जिड़ा ट्रेक चौन लेंदा है उस तरह दियो dhi अंद्रों सुर्त जड़ी है वो कड़ी दी जानादी है चाहे वो पाप वाली कड़ी जाए ते चाहे वो तर्म वाली कड़ी जाए जिन्यों ग्यानता कठी करी जानादा है उन्हीं ग्यानता दे डूंगे सागर वेचो खुद डिगदा जानादा है ते जिन्ना मनुक एस ग्यान तो निकलन ले यतन शील हूंदा है विचार नो, उपदेश नो, सत्गुरू दी मात नो निरंग तर बे आस वेच लें हूंदा है तियों तियों आ ग्यानता तो उपर के वो आत्म ग्यान दी रोशनी वेच चले आ जाने जानने के मानमों को उनदा भी एक सफर है ते गुर्मों को उनदा भी एक सफर है ये से नो सत्गुरू मशक्कत भी कहीं देने कालना भी कहीं देने गुर पीरां की चाकरी, महा करडी, सोक सार सत्गुरू ने आखे है देच सोक है इस सुखां दा मूल एका लणा पर यह भी दस्य है यह इन्ही सईदी नहीं है इन्ही सुखी भी नहीं भी पलक चपकद्यां हो जाए जा कोई जादूवा पर जाए बक्षिश हो दी जरूर है परेदे लई बंदे नो आपने आप नाड उल्जणा पहिंदा है लड़ना पहिंदा है आपने आप नाड दो चार होना पहिंदा है आपनी ही हालत दे खलाब खलोना पहिंदा है यह कोई इन्हा सुखा नहीं है अपनी होले बंदा बार लड लेंदा किसे वाड़वी उलज जानदा किसे वाड़वी पर अपनी हो दे खलाफ खलोना पवे आपनी बढ़ी होई परसनेल्टी दे खलाफ अगेंस्ट उतरना पवे इन उस सद्ग्रु ने कहां ग्यान खडगले मानसियों लू जाए। गुरू पदेश आतम ग्यान दी तलवार लेके बबेक दी तलवार लेके आपने माननाड लड़ाई खाड़ा, चगड़ा काड़ा। सेब सत्गुरु महराज जिसनों कहीं देने हे बे समझ मनोख तैनों पाप तो डार होना चाहिए। जे तू सच मुझ इच्छा राखदा हैं उच्छे जीवन दी तो तैनों पाप तो डरना चाहिए। वैसे सत्गुरु ने कई ऐसे शब्द बाणीच वरते ने, एक थांते तक गुरु अर्जन सावे कहीं देने, पि जदों कोई चंगा काम होवे, बिल्कुल भी बहना ना करो, देरी ना करो उस काम वेचा। इस करके भी जे तुसी काम कर लिया बिना किसे देरी तो तो अड़ी प्रैक्टेस दा इससा बन जाएगा। सिचुएशन उन्दी है, तो अड़ा अंदर तो अनों कह रहा हुंदा है, पि सही काम में आ है, आ गल्त है, पर बन्दा सिचुएशन दा शिकार हो जाएगा। कई पाख हुंदे ने, वैसे पापी उनदे कई पाख ने, कोई एक नहीं है। बन्दे दे अंदर एक इन्वाइरमेंट बन्दा है, एक बार बन्दा है, बन्दे दे अंदर दी एक ठिंकिंग बन्दी है, कुछ बारों जोर लगदा है। कई चीज़ां आपस विच जुड़दियां ने, ते फेर बन्दा हो गुनाद एराद होते तरुदा है। सत्कुरू ने किया, ने बिलामब तरमंग, बिलामब पापंग, नेक अमल करन वास्ते देरी ना करो, सोचो ना, ते जदों कोई माड़ा करम करना है, कोशिश करो देच देरी करो, कई वार महौल बदल जाए, ते बन्दे दा माड़ा करम करन तो चाट हो जाना। सत्कुरू ने बाणी देविच तरमदे नाल नाल शर्मनों वी एक थान देती है। आम असी उनकें लगपे हैं, जिसानों किसे काम शर्म नहीं करनी चाहिए। सत्कुरू ने आक्या माड़े काम तो तो ता मेशा ही सांग करनी चाहिए। इसलिए सत्कुरू ने फरमाया है कूड चूट कि थे बंदे नों पर बावत करता है जिते दो चीज़ां दा काटा पह जाए। तरमदा ते दुज़ा है शर्मदा। सत्कुरू सचे पाथशा कि इंदे ने शर्म तरम का डेरा दूर नानक कूड रहया पारपूर। कई वर असी तरमी नहीं हुंदे। सद्धा मान तरमी नहीं हुंदा। पर सण वाले दौले दी एक लाज जरूर हुंदी अभी नहीं है काम कीता। ते सुसाइटी, समाज, परवार एक की कैन वे। उत ते असी दिलों मानदार नहीं हुंदे पर आले दौले दी जड़ी लाज है शर्म है। जो रोक लें दी एक माड़े पासे ते जान को। उदा भी बड़ा बड़ा योगदान मनुक दे जीवन वे चुंदा है। मनुक नो कुराए पह जान तो रोकन वास दे। सभ सद्गुरू सचे पातिशा जी फिर्माउंदे ने दीन दयाल सगल पह पंजन। दीन दा मतल बुंदा है गरीब कंगाल निमाना निताना। ते जिड़ा गरीब कंगाल निमाने ते निताने जो ते तरस करन वाड़ा है। ऐसा मीरा प्रमेशर है दीन दयाग। उन्हों दीन बंद भी के है। सद्ग्रु आखदे ने ओ जिड़ा तेरी तरस जोग निमानी नतानी ते कमजोर आतम कंगाली ते आतम के गरीबी दिये वस्ता दे उते भी तेरे ते दया राकदे तरस कर गाए सगल पह पंज़र जिड़ा हर तरह दे तेरी अंदर दे खौफ खत्म करन वाड़े केड़े पह जिड़े पाप विच्चों सैम पैदा उन्देने ना जिड़े पाप विच्चों डर पैदा उन्देने जिड़ा मैं पहले दिवानाच जिकर कीता सी करमी सैज ना उप जाए बिन सैज जै सैंसा ना जाए ओ सैम जिड़े पापनों कमाउन तो बाद साथी आत्मा दे खोखले पानवे चाके जम जान देने बैठ जान देने जिड़े साधे अंदर डर पैदा हुए खुए ने साथ करम दा डार सद्गुरु केंदे उनना ओडार साथ दे अंदरों कर देंदे शर्ण ताहें तोम पाररे हे मेरे मान गाफलता दा पनला शटके अग्यानता दा खेडा शटके पाप तों सांग कार डार दीन दयाल ते पै पंजन प्रमेशर दी शर्ण अख्तियार कर वो दे अगे समर्पत हो उस दी याद विच जुड़ा फिर हजूर केंदे बेद पुरान जास्बन गावत के ते सद्गुरु ने तर्म गरंथा दा समुचे रूप विच नाव वरते पर तीक वरते बेद पुरान पर क्या है समुचे तर्म शास्त्रान सद्गुरु आख्ति ने भी तर्म शास्त्र जेस गालवाल इशारा कर दे पर हमें कोई तर्म गरंथ जड़ है कोई कुस्तक जड़ी असी उदे विचार नाव पूरण सहमत नाव हुई सद्गुरु ने हाला के बाणी देवेच बेद कते विफ्तरा भी लिखे है पूथी पंड़त इना सब नादा जिकर भी कीता है पर पावें विचार तारकों थे मत पेदां दी सद्गुरु ने व्याख्या कीती है पर ये थे सद्गुरु जी एक बड़े शपष्ट तांगनाल केंदेने बेद पुरान जासगोन गावत तर्म शासर जेस वही गुरु दी कीर्थी बयान कर देन ये दा तात पावे है पावें विचार तारक तारते Гरंथा वेच फरको हैगा पर तुस्य काजि सब तुछ हो कि कुरान पढ़े हैं की होएगा वो कहीं है तुस्य तर्मी हो जाऊंगे जनलने कि वो दा कीदा ये तर्मी तर्मी बणाओना और एक वेद पर्णवाले पंड़ जी नो पुछ हो में शास्तर में नु तर्मी ओन दी जाच दास देद। उदी व्याख्या वक्री हो सकती है पर जड़ी अंदर एक सपेट है वो संजी है वो सपेट संजी की है भी असी एक राबदे जाए हां सारे स्तार्तीदे मनोक मातर बराबर ने ते सानो सारे नाल बराबर सलूग करना चाहिए है ते ओ अकालपूर खुवाई गुरू सबना वेच वासदा है सानो दया रखनी चाहिए दी जड़े मूलक सदा आंतने है ओ ते आके व्याख्या सारे आंदी कठीवी हो जाने है गुरू तेग बहादर सा महराज जोस बेसिक सपेट वाल सदा त्यान दवाँदे ने कहीं देने तरम शास्तर जेस प्रमेशर वाहिगु दी होंद वाले पासे तेरा ख्याल दवाराए ने त्यान दवाराए ने ताको नाम ही है मोतहर रे उस मालक दी याद दी होंदा इसासर देवेच वसाके रख वही है उस तो बिना कोई दूजी सत्ता कोई ताकत ने फिर पादिशा कहीं दे पावन नाम जगत मैंखार को पावन दा मतलव है पवित्तर सत्गरू कहन दे जेसदा नाम सब तो पवित्तर है पावन है सुर्ती मैला देनवाड है सिमर सिमर कसमल सा बार रे उस मूँ उस दा समर्न उस दा चिंतन कर करके अपने अंदर दे पापानी मैल लाल है मानस दे बहुर नै पाम है याद राखे मनुखा जीवन दा समा दुबारा हासल नहीं होवेगा ये तेरे अख्तियार वेच नहीं है ये तेरे कंट्रोल वेच नहीं है तेरी मर्जी मताबक नहीं चलेगा जिमें तुँ इस जीवन दा बीत्या समा वापस नहीं नहीं लेा सकता ये जिन्दगी दा वाकत गुजर जाएगा ते दुबारा तो इसनों वापस नहीं लिया सकेंगा ये बक्षिश है जिस साठे यतना चो निकली उन्दी ना ते असी नों लिया सकते सा पर मनुखा जीवन गुर्मत ने कए बक्षिश है उस वाई गुरु अकाल पुर्ख दी ये दी हुते तेरा जोर तेरा अखतियार नहीं से बाकदे ने कशु उपाओ मुक्त का कर रहे कोई उपाओ कार कोई यतन कार ती कसमल पाप तो तो मुक्त हो जाएं अंदर दे सेम तो तो मुक्त हो जाएं फिर हजूर केंडे नानक कहत गाए करुणा मै करुणा मै दा मतलब है तरस करनवाड़ा दया दा सुमा जदो मै शब्द होंदा है ना इन्हो बिंदी नाड़ो चारन नहीं कीता जाना जैस तरा होंदा है गगन मै थाड़ा उन्हों असी के वर मै बोल देने नहीं गगन मै गगन मै दा मतलब है गगन रूपी यह दे नाड़ो चारन होएगा करुणा मै तरस वाड़ा दया वाड़ा सत्गुरु आख देने वो जड़ा दया तरस वाड़ा है उस दे गुणा नार जोड़ पावसागर के पार उत्र रे ते उस दे गुणा दा चिंतन करके उस दे होन दा एसास करके हजूर केंदे ने जगत पवजलतों पार हो जा जिते विशेवकार अग्यानता बेसमजी पाप है सैम है इस सब चीजां जड़ी है ननुसाद गुणा ने रणवे रूप वेच पावसागर के है तो यह से पावसागर तो मुक्त हो सकदा है सैब साद गुरू किरपा कर्ण हजूर दाए पावन उपदेश सड़ सबना दे जीवन दाहे सबने गुरू महराज होईया पुला चुकांदी खिमा बक्षन आप सबनान दा तानवाद अदब सैद गुरू फते नार साँच बनाओ वाहिग गुरू जी का खालसा वाहिग गुरू जी की फते